दिल्ली में पिछले आठ साल से उनके पास कोई विधायक नहीं है इससे पता चलता है वो कितना अलेक्शन लड़ते हैं जाक लोग उनको कितना सीरियस लेते हैं एक कॉंग्रेस का मंत्री था जो बचने के लिए बीजेपी में चला गया था उसके खिलाफ केस था वो केस में से अपना नाम कटवाने विजिलेंस के पास पचास लाक रपे लेके आ गया कि जी मेरा नाम निकाल दो उन्होंने बोला जी आजो अब तो नाम तुमारा ही होगा बस अब बीजेपी कह रही है जे तो जी हमारी तरफ अभी आया नहीं था कॉंग्रेस कह रही है जी हमारी तरफ से तो चला गया था ये इनका काम है गुजरात में आप लोगों को BJP से या कॉंगरस से आपके किसी दोस्त को या रिष्टेदार को टिकेट मिल सकती है भाईया नए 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 जिला परधान भी नहीं बन सकते इनके ही बेटे इनके ही आगे रिष्टेदार माम में फुपे पता नहीं कहां तक चलते हैं भिष्टाचार से अजादी ये माफिया से अजादी ये लुटेरों से अजादी भाव नवगर की बहुत ही जोश से भरी हुई ये परिवर्तन रैली में जगा जगा से यहां पर अपना कीमती समय लेकर पहुँचे हुए भाव नगर निवासी सत्कारियोग बजुर्ग युवा बच्चे माएं बहने और मंच पर आसीन करांतिकारी मुख्यमंत्री देश के दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरिवाल साहब इशुधान भाई और हमारी गुजरात की पूरी टीम और जितना भी मीडिया आया है जितना भी आया है इनको आने नहीं देते ना कोई बात नहीं जितने भी हिम्मत करके आये हैं आप सब को मेरी तरफ से नमशकार परनाम सस्रिकाल दोस्तो हम यहां आपको कोई जुमले सुनाने नहीं आये हम आपको दिन में सपने दिखाने नहीं आये हम कोई हवावाला जहाज पानी पर चलाने नहीं आये हम सिर्फ आपके साथ आपके बच्चों की आपके परिवार की शिक्षा की रोजगार की और इलाज की बाते करने आये हैं आम आदमी पार्टी रवैती पार्टीयां जो हैं ट्रडिशनल पार्टीयां उनकी तरह नहीं है कि आए हाथ हिलाया और गए बोट पड़ जाते थे मैं खेड ब्रह्मा गया सुरिंदर नगर गया दाहोद गया वडोदरा गया एक ही बात सुनने को मिली मैंने युवा लड़के से पूछा मैंने का जी गुजरात को क्या चाहिए इस बार चुना में बोला चेंज मैंने का चेंज कौन है फिर केता जी आम आदनी पार्टी मैंने का कॉंग्रेस नहीं केता कॉंग्रेस चेंज नहीं जी कॉंग्रेस तो अक्सचेंज है किसी के कम होते हों पांच इदर से ले लो किसी के कम पढ़ रहे हों दस इदर से ले लो वो तो मतलब कोमा में चली गई है तो अभी आमाद्वी पार्टी गुजरात में जो आंधी चली हुई है परिवर्तन की उस आंधी का मैं अभी देख रहा हूँ एक छोटी सी जलक उसकी जो दर तालियों से ये बता दीजिए कि ये आंधी का हिस्सा आप भी है दिल्ली में चेंज आया हम एक मौका मांगते हैं आमाद्वी पार्टी वालों की एक खासियत है एक मौका मांगते हम कि एक मौका दे दो उसके बाद लोग किसी और को मौका ही नहीं देते दिल्ली में देख लो एक मौका मांगा था ना बीजेपी को ना कांगरूस को मौका ही नहीं मिला पंजाम में हमने एक मौका मांगा था एक सो सत्रा में से बानमे सीटें दी बानमे में से ब्यासी MLA जो हैं बिधाइक जो हैं वो पहली बार जीते हुए लड़के लड़किया हैं पहली बार जीते हुए आम घरों के बेटे-बेटियां गुजरात में आप लोगों को बीजेपी से या कॉंगरेस से आपके किसी दोस्त को जैर रिष्टेदार को टिकेट मिल सकती है भाईया नए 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 जिला परधान भी नहीं बन सकते हैं इनकी बेटे इनकी आगे रिष्टेदार मामें फुपे पता नहीं कहां तक आम आदमी पार्टी ऐसी है जो आप लोगों को आपके बच्चों को टिक्टें देती है उनको विधायक बनाती है उनको विधान सवा की सीडियां और लोक सवा और राज्य सवा की सीडियां दिखाती है यह आम आदमी पार्टी है पंजाम में भी बिल्कुल वही हाल था जो आज गुजरात का है पांच साल कॉंग्रेस पांच साल अकाली बीजेपी पांच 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 ऐसे बारियां थी इनकी तो इनको ये लगता था कि लोग जाएंगे कहां कोई रास्ते ही नहीं है हमारे पास याएंगे जैसा आपके साथ हुआ है बैसा मैं तो आपके सबर का मतलब मान गया मैं आप लोगों को 27 साल से सिर्फ एक ही पार्टी हर साल तो पेड़ भी पत्ते बदल लेता यार इस बार त में आपके पास रास्ता नहीं था कॉंग्रेस तो लड़ती नहीं इलेक्शन उन्होंने तो छोड़ दिया ये काम वो तो किसी और काम पर लग गए जहां लेक्शन होती है वहां कॉंग्रेस नहीं होती देख लो दिल्ली में 2015 में और 2020 में दिल्ली में देश की राजधानी में सबसे पुरानी पार्टी ठारा सो पचासी स्वें बनी कॉंग्रेस पार्टी कितने बिदाय का है जीरो दिल्ली में पिछले आठ साल से उनके पास कोई बिदायक नहीं है इस से पता चलता है वो कितना लेक्शन लड़ते हैं जाग लोग उनको कितना सीरियस लेते हैं सत्तर साल हो गए सत्तर में बावन से गिनता हूँ क्योंकि उनसो बावन में पहला चुनाब हुआ था आज सत्तर साल हो गए बाई साब सत्तर साल में क्या मिला हमें ये मुख्यमंत्री बैठे हैं दिली के साथ साल में वो काम कर दिये जो इन्होंने सत्तर साल में ने किये बिजली फ्री इलाज फ्री शानदार हॉस्पिटल शानदार स्कूल इदर पढ़ाओ उदर पढ़ाओ तो शिक्षा में कोई अंतर नहीं, प्राइवेट सकूलों की फीस, कोई नहीं बढ़ा पाएगा, शांदार सकूल बना दिये, सडके बना दी, पुल बना दिये, पंजाम में हमें साथ महिने हुए हैं, अभी साथ महिने आज, सोला तरीक है, सोला मार्च को, शपत ग्रहन था हम आज सोला अक्टूबर है, साथ महिने हुए हैं, साथ महिने में हमने, पचास लाग घरों की बिजली फरी कर दी, कुरप्शन की, अगर शकायत आती है, कोई हेल्प लाइन जारी कर दी, दो सो बारा आदमियों को पकड़ के अंदर किया, आज ही, आपने सुना होगा, आज ही सुबा, एक कॉंग्रेस का मंत्री था, जो बचने के लिए बीजेपी में चला गया था, वो विजिलेंस को, उसके खिलाफ केस था, वो केस में से अपना नाम कटवाने के लिए, विजिलेंस के पास पचास लाग खर पे लेके आ गया, कि जी मेरा नाम निकाल दो, उन्होंने बोला जी आजो, अब तो नाम तुम्हारा ही होगा बस, अख़बार में पढ़ ले ना, टीवी पे देख ले ना, अब बीजेपी कह रही है जे तो जी हमारी तरफ अभी आया नहीं था, कॉंग्रेस कह रही है जी हमारी तरफ से तो चला गया था, ये इनका काम है, तो छोड इनकी बाते हैं, नए सूरिय की बात करते हैं, नए विचारों की बात करते हैं, नया खून, नए विचार, छोड़ दो इनको, बहुत हो गया, बहुत देख लिया इनको, बहुत मौके देके देख लिये, नहीं निकला कुछ, तो अब बदलते हैं फिर, जो जो बदलने के ल नहारा लगाते थे शहीद भगस सिंग जब उन्होंने अंग्रेजों से देश चुड़वाया था इनकलाब का मतलब है जनून आजादी का जनून भृष्टा चार से अजादी ये माफिया से अजादी ये लुटेरों से अजादी तो मैं ये कहने आया हूँ आपको कि जहां भी जाते हैं हम गुजरात में खास तोर पर यही प्यार मिलता है और हर रोज हम सोचते हैं इस से ज़्यादा तो क्या प्यार मिलेगा लेकिन अगले दिन रिकॉर्ड तूट जाता है अभी मुख्यमंत्री जी बोलेंगे मेरे ख्याल में उसमें ये एक बात कहेंगे के भी ऐसा करो इस बार इतनी वो डालो इतने वो डालो बैसे पंजाब वाले अपना रिकॉर्ड बना के ये चाहते नहीं है के कोई रिकॉर्ड उसको तोड़े लेकिन इस बार हम आपके लिए ये माफ कर देते हैं के इतने वो डालो दिल्ली और पंजाब का रिकॉर्ड दो बस अभी सरकार बनने का तो पक्का हो गया लेकिन दो चार सीट इदर उदर हैं तो दोचर क्या सीधा एक अपने मिरिष्टेदारों दोस्तों मित्रों को कहो कि चलो चलते हैं यार एक बार इदर भी इस रस्ते पर भी चलके देखते हैं पता नहीं कहां कहां से हमारी खबरें लाते हैं ये तो जी हेलीकपटर पे आते हैं यह हैलिकप्टर कहां से आया मैंने कर जी हम तो पंजाब में योज यह नहीं करते हमारा भी दिल है गुजरात में हम सड़क से जाएं खेत खलियान देखें पहाड देखें लेकिन इशुदान भाई कहते हैं उतरते ही मैंने कार पे चलते हैं के नहीं भाई सब 50 किलोमेटर है म नहीं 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 धाई गंटे का है मैंने कहा क्यों कहते हैं यहां सडक में गड़े नहीं हैं गड़ों में सडक है हाद है फिर और क्या करें हम इसलिए हम कहते हैं कि बदल लो जब बोट डालने जाओगे मशीन पर एक बटन होंगे बटन के सामने चुनाव चिन होगा ये बात मेरी भावनगर वालो याद रख लेना बाकी भाशन भले ही याद मत रखना कि वो चुनाव चिन वो बटन ना तो किसी कमल के फूल का है ना ही किसी हाथ पंजे का ना ही किसी हाथी का ना ही किसी दाती थोड़े का ना ही किसी सीड़ी का ना ही वो बटन जाडू का असल में वो बटन आपके बच्चों की किस्मत का बटन है बाई साब जाडू बाला दबादोगे तो बच्चों की किस्मत चमक जाएगी वरना सताई साल से काम करी रहे हो फिर तुम ये बीजे भी बाले मुझे मिले कहते जी हम बिलकुल एंड में हम पलट देते हैं बाजी मैंने का कैसे कैते हैं अच्छा अब अगर ये ऐसे आए एलेक्षन से पहले आपको यह कहने के लिए आपके घर पे ऐसे आए तो मेरी हाथ जॉड़के विंतिय मना मत करना लक्षमी आई है घर में तो रखना आप ही के हैं आप ही के लूटा हुआ माल है इनका कौन सा घर से बनाते हैं यह हां इनको पकड़ के लक्षमी को उसके बोल देना के हां और एलेक्शन वाले दिन जैसे पंजाब में किया था लोगों ने अंदर जाके बटन दबा के कर देना के जो समझ गए वह ताली बजा सकते हैं बाकियों को माफ है अरे बहुत समझदार इलाका है जी बहुत समझदार लाका है सब समझ गए यह तो काम हो गया फिर हमारे साथ भी तो ऐसे करते हैं यह यह मेरे पंजाबी पाई बैठे ने एक हुंडा चकी बैठे बजर्ग बोले सो निहाल ए पंजाबी जित्थे जान देया है अपना मकाम बनाँ देया है गुजरादे विच बहुत पंजाबी ने मकाम बनाया ट्रक कावाड़े ट्रांसपोर्ट साड़े खेतां दे किसान साड़े काच्छे रियच मिले पंजाबी सारे रलके मिलके मिलके देश बन बगीचे में रंग विरंगे फूल होते हैं हमारा देश एक बगीचा है इसमें रंग विरंगे फूल हैं ये राजनीती करते हैं नफरत वाली हम वो नहीं करते जी हमें नहीं आती वो मैं तो आपको यही कहूंगा उमीद लेके देखो ना तो भावनगर में मेरे कुछ चाचे लेना यहां पे ना ही मेरा कोई माफिया में हिस्सा है मैं तो पंजाब से सिर्फ ये कहने के लिए आया हूँ के शहीद आजम भगत सिंग राजगरू सुखदेव चंदर शेकर आजाद ने सिर्फ पंजाब और दिल्ली आजाद नहीं करवाया था साथ में गुजरात भी थोता हाँ इमान दरी की सरकार यहां भी आनी चाहिए पार्लियमेंट में मैंने बोला सा जब मैं एमपी था बहस बड़ी बहस चल रही थी ये हो जाएगा इनको ये दे दो ये समाज वो समाज मैंने का जी मुझे तो 30 सेकंड चाहिए स्पीकर साथ बोले 30 सेकंड में क्या बोलोगे मैंने का जी यहां ना पहुंचे रवी वहां पहुंचे कभी मेरे तो 30 सेकंड में काम हो जाएगा इनके दो दो गंटे के बाशन की जरूरत नहीं है कि तो चलो बोलो फिर मैंने ये बोला था कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कभीलों में मत बांटिये एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये दोनों हाथ उपर उठाकर भारत मता की इनकलोब जैजवान वंदे बोले सोनिहाल बहुत बहुत धन्यवाला अपने इतना प्यार सतकार से मुझे सुना बहुत बहुत आपको बहुत बहुत मेरी तरफ से प्यार तरक्की करो तंदरुस्त रहो बहुत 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 निर्वान टीवी थे जा एपल टीवी थे नाल ही देख सकते हों लाइब स्ट्रीमिंग www.globalpunjabtv.com थे